इस फ्रेम में चार चित्र हैं। पहले चित्र में सहायक उपकरणों सहित एक कंप्यूटर दिखाया गया है और पीछे से शिक्षिका की आवाज़ आ रही है। शिक्षिका कह रही है,
वेब सुगम्यता की पहली आवश्यकता है ऐसी वेबसाइट जिस तक दिव्यांगजन सहायक उपकरणों जैसे कि ब्रेल कीबोर्ड और वर्टिकल माउस इत्यादि से सरलता से पहुँच पाएँ और अपना काम अपने आप कर सकें। माया हमें दिखाएगी इन उपकरणों का प्रयोग कैसे करते हैं।
दूसरे चित्र में शिक्षिका बच्चों की ओर मुँह करके खड़ी है। उनके पीछे ब्लैक बोर्ड है। बच्चे कंप्यूटर के सामने बैठे हैं और शिक्षिका कह रही है,
माया, यहाँ आओ और उपयोग करके दिखाओ।
माया को सफलतापूर्वक उपयोग करता देख बच्चों की प्रतिक्रिया।
वाह क्या बात है।
बहुत खूब माया।
बहुत खूब माया।
वाह क्या बात है।
अरे वाह!
तीसरे चित्र में शिक्षिका वेब सुगम्यता में सहायक उपकरणों के बारे में सोच रही है और कहती है,
बहुत खूब माया। बच्चों, वेब सुगम्यता का पहला चरण वेबसाइट और उपलब्ध सूचनाओं तक सरलता से पहुँचना है। माया ने इस कंप्यूटर पर वेबसाइट पर उपलब्ध सूचनाओं को स्क्रीन रीडर की मदद से प्राप्त किया। स्क्रीन रीडर स्क्रीन पर उपलब्ध जानकारी को पढ़कर सुना देता है, जिससे नहीं देख सकने वालों की मदद हो जाती है।
इसके साथ ही साथ उन लोगों की आँखों के लिए भी आरामदेह है जिन्हें ज़्यादा देर तक स्क्रीन पर आँखें टिकाए रखनी होती है। यहाँ इस कंप्यूटर में डिस्प्ले में आवश्यक बदलाव जैसे टेक्स्ट के आकार और पृष्ठभूमि के रंग को बदलने का विकल्प भी है।
इसके बाद ज्योति मैडम ने एक वीडियो चलाया और क्लास में हँसी के फव्वारे छूटने लगे। चौथे चित्र में बच्चों को कंप्यूटर लैब में वीडियो देखकर हँसते हुए दिखाया गया है। और ज्योति मैडम कह रही हैं।
मुझे पता था कि तुम लोगों को यह कार्टून पसंद आएगा। लेकिन इस वीडियो के नीचे आ रहे टेक्स्ट को ध्यान से देखो, जहाँ वीडियो के संवादों और संगीत की जानकारी लिखित रूप में दी जा रही है। इसे कैप्शनिंग या सबटाइटलिंग कहते हैं। यह उनके लिए बहुत मददगार है जो सुन नहीं सकते।